Hello students, welcome you all on CSE subjectwise. बच्चे लास्ट लेक्चर में हमने इक्विवेलेंस प्रॉब्लम को डिस्कस किया था। आज हम लास्ट प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे, that is membership problem. Membership problem. अब ये प्रॉब्लम है क्या और ये इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है बच्चे। देखो मुझे चेक करना है कि गिवन एक स्ट्रिंग है आपके पास, एक स्ट्रिंग एक्स गिवन है, एक DFA गिवन है, और मुझे ये चेक करना है कि ये स्ट्रिंग इस DFA का मेंबर है या नहीं है। प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है? Checking whether a given string x, a given string small w is accepted by given automata or not, right? अब ये कैसे चेक करेंगे, क्या ये डिसाइडेबल है? यस सर, ये तो सिंपल सा है बच्चे। मान लो आपके पास कोई गिवन ऑटोमेटा है, राइट, कोई भी एक ऑटोमेटा गिवन है बच्चे। अब आप कैसे चेक करोगे कि जो गिवन स्ट्रिंग है वो इस ऑटोमेटा की मेंबर है या नहीं है, ये ऑटोमेटा उस स्ट्रिंग को एक्सेप्ट कर रहा है या नहीं कर रहा, राइट। तो बच्चे देखो कोई भी एक स्ट्रिंग है हमारी B A B A B, आपको चेक करना है। स्टार्ट किया B A B A B, at the end of the string मैं कहाँ पे प्रेजेंट हूँ बच्चे? नॉन फाइनल पे। It means ये स्ट्रिंग इस ऑटोमेटा का मेंबर नहीं है बच्चे, राइट। कोई और स्ट्रिंग है बच्चे A B A B A, A B A B A, yes sir member है, क्योंकि at the end of the string मैं कहाँ पे हूँ बच्चे? फाइनल स्टेट पे। It means ये स्ट्रिंग मेरा मेंबर है। तो Membership Problem क्या है बच्चे? बहुत इजी प्रॉब्लम है। कैसे बच्चे? जस्ट आपको उस स्ट्रिंग, उस गिवन स्ट्रिंग को ट्रेस करना है आपके ऑटोमेटा पे। At the end of the string अगर आप फाइनल में हो तो मैं कह सकता हूं कि ये स्ट्रिंग मेरी इस ये ऑटोमेटा एक्सेप्ट कर रहा है और ये मेंबर है, राइट, अदरवाइज ये मेंबर नहीं है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी बच्चे फाइंड आउट करने की? टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी? Order of n, where n is my length of string, n is my length of string, right बच्चे। तो बच्चे overall membership problem, membership problem क्या है? आपको चेक करना है कि गिवन एक स्ट्रिंग है, एक गिवन स्ट्रिंग है, वो आपकी गिवन ऑटोमेटा से बिलोंग करता है या नहीं करता है, या गिवन ऑटोमेटा उसे एक्सेप्ट कर रहा है या नहीं कर रहा। आ रहा है बच्चे समझ में? तो इजी प्रॉब्लम है। It means already हम क्या क्या डिसाइड कर चुके हैं बच्चे? एम्प्टीनेस प्रॉब्लम, डिसाइडेबल है किसके लिए? एफ ए के लिए, रेगुलर लैंग्वेज के लिए। फाइनाइटनेस प्रॉब्लम डिसाइडेबल है। नेक्स्ट बच्चे हमने किया इक्विवेलेंस प्रॉब्लम अगेन डिसाइडेबल है। नेक्स्ट बच्चे Membership Problem अगेन डिसाइडेबल है। ये इंपॉर्टेंट है बच्चे, बहुत बार एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बच्चे, थैंक यू सो मच।